साथियों, जब हम कंप्यूटर में काम करते हैं, कई बार कंप्यूटर में छोटी-छोटी समस्याएँ आते हैं जिसके कारण हम लोग परेशान हो जाते हैं और इसके लिए हमको कंप्यूटर के लिए मैकेनिक को बुलाना पड़ता है और फिर वहाँ पे हमको काफ़ी पैसा भी खर्चा होता है और समय भी लगता है। यदि इन छोटी-छोटी जानकारी हमें हो जाए तो हम इन परेशानियों से बच सकते हैं और अपना काम खुद ही कर सकते हैं। आज मैं आपको कंप्यूटर में जो छोटी-छोटी समस्याएँ जो होती है उसको कैसे दूर करते हैं इसके बारे में बताऊंगा। ये देखिए, मेरे पास सामने एक CPU है, इसको मैं खोलूँगा। इसमें मेन हम तीन चार चीज़ों के बारे में बात करेंगे। एक, इसके हार्ड डिस्क के बारे में जानेंगे, इसमें जो रैम है उसके बारे में जानेंगे, इसमें जो सीमोस बैटरी है उसके बारे में जानेंगे और जो एसएमपीएस है उसके बारे में जानेंगे। यदि आपके कंप्यूटर में पावर से कोई संबंधित कोई इशू है, कंप्यूटर चालू नहीं हो रहा है, पावर नहीं आ रहा है, इसका मतलब वो एसएमपीएस से मतलब है। वो एसएमपीएस को हम लोग समझेंगे, ठीक है। चलिए हम इसको कंप्यूटर को खोलेंगे। देखिए यहाँ पर जो है कि इसके दो स्क्रू है और इसको आप आसानी से खोल सकते हैं। ये देखिए, मैंने स्क्रू खोल दिया हूँ और इसको थोड़ा सा इसको खींच के ये मैं इसकी जो साइड की जो पैनल है इसको मैं खोल दिया हूँ। ये आपको कंप्यूटर के अंदर का हिस्सा दिखाई दे रहा है। अब इसको हम बारीकी से नज़दीक से देखते हैं। ये देखिए, अभी आपको कंप्यूटर के जो अंदर का जो हिस्सा है आपको दिखाई दे रहा है। ये देखिए, जो चौकन आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, यह है एसएमपीएस। यानी कि यदि आपके पीसी में किसी प्रकार के पावर से संबंधित कोई समस्या आता है तो ये समझ लीजिए कि एसएमपीएस के कारण हो रहा है। या तो ये पावर केबल ठीक से नहीं लगा होगा, या हो सकता है कि एसएमपीएस में कोई फॉल्ट आ गया है जिसके कारण आपके कंप्यूटर में पावर सप्लाई नहीं हो रहा है। ये जो काले रंग के फैन आपको दिखाई दे रहा है, इससे जो है कि अंदर की हवा को बाहर फेंका जाता है, जिससे प्रोसेसर जो है ये ठंडा रहता है। यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर एक हार्ड डिस्क आपको दिखाई दे रहा है, ये हार्ड डिस्क है। कई बार क्या होता है कि आपके पीसी में जो हार्ड डिस्क है ये डिटेक्ट नहीं होता है, तो इसमें दो वजह हो सकता है। इसमें देखिए ये ब्लू कलर का एक साटा केबल दिखाई दे रहा है, ये ये हो सकता है कि लूज़ हो गया होगा या इसको आपको निकाल के फिर से लगाना पड़ेगा साटा केबल। ये देखिए निकल गया है, इसको फिर हम उसी जगह में लगा देते हैं।
ये देखिए, ये लग गया। तो ये साटा केबल को ठीक से लगाना पड़ेगा या इस हार्ड डिस्क में कुछ इशू हो सकता है। तो यदि साटा केबल निकाल के यहाँ पर जो दो ठो स्क्रू दिया हुआ है, इससे हार्ड डिस्क आसानी से निकल सकता है। एक और जो प्रमुख पार्ट होता है वो होता है रैम। ये देखिए, यहाँ पर आपको एक रैम दिखाई दे रहा है जो दोनों किनारे पे दो सफ़ेद रंग का क्लिप दिखाई दे रहा है, जिससे कि ये मदरबोर्ड के साथ जुड़ा हुआ है। कई बार आप देखेंगे कि जैसे ही आप CPU को चालू करते हैं तो कुछ आवाज़ आने लगता है, एक एक सायरन जैसा आवाज़ आता है या कुछ इश्यूज आ रहा है। तो कई बार क्या होता है कि धूल के कारण इस रैम के ऊपर धूल जम जाता है, जिसके कारण भी ये कॉन्टैक्ट ठीक से नहीं हो पाता है, जिस कारण से ये प्रॉब्लम आता है। तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, ये देखिए दोनों तरफ के क्लिप को यदि आप फ्री कर देते हैं और इसको धीरे से यदि आप खींचेंगे तो ये आपके बाहर आ जाएगा और इसको आपको साफ़ करना पड़ेगा, आपको साफ़ करना पड़ेगा। और ये देखिए, इसको साफ़ करने के लिए एक छोटा सा साफ़ टॉवल में आप इसको साफ़ कर सकते हैं। इसको साफ़ करके पुनः आप उसी में लगाएंगे। एक बार लगाते समय ध्यान रखेंगे कि बीच में खांचा आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये प्रॉपरली स्लॉट में लगना चाहिए। ये देखिए, मैं इसको फिट कर रहा हूँ आपके सामने। ये देखिए, जैसे ही आप इसको प्रेस करेंगे दोनों तरफ की जो सफ़ेद रंग का क्लिप है इसको, इस रैम को लॉक कर देगा। इसके बाद एक और प्रमुख हिस्सा है इसके सीमोस बैटरी। ये देखिए, आपको चमकीला गोलाकार दिखाई दे रहा है। इसको जैसे कि मान लीजिए एक सीमोस बैटरी दो तीन साल बाद इसको बदलने की ज़रूरत पड़ती है। कभी आप देखेंगे कि डायरेक्ट आप जब स्टार्ट करते तो कुछ एफ ट्वेल्व, एफ टेन ऐसे आपको इंफॉर्मेशन आता है, प्रेस करके आता है। तो ये तभी आता है जब आपका इसकी जो बैटरी जो है इसका ख़त्म हो जाता है। एक बैटरी है, सर्कुलर बैटरी है, इसको भी निकालने के लिए आप आसानी से यहाँ पर हल्का सा प्रेस करेंगे तो ये बैटरी आपके बाहर आ जाएगा। ये देखिए, ये बैटरी मैंने निकाल लिया। इसमें आप देखेंगे कि एक सतह पे थोड़ा सा खांचेदार आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, और एक तरफ प्लेन है और इसमें कुछ कंपनी का नाम लिखा हुआ है और प्लस माइनस लिखा हुआ है। तो इसको जब लगाते समय ध्यान रखेंगे कि ये जो यहाँ पर खुरदुरा जो सतह है ये नीचे की तरफ होगा। इसको मैं फिर से इसमें लगा देता हूँ। ये देखिए, इसको मैंने इसके ऊपर रखेंगे, रख के हल्का सा प्रेस करने से ये लग जाता है। इससे क्या होगा कि साथ में आपकी जो कंप्यूटर का जो डेट टाइम ये भी सही हो जाएगा। तो इतनी छोटी सी जानकारी यदि आप रखते हैं तो आप कई सारे परेशानी को आप खुद ही उसको हल करके अपना काम को कर सकते हैं।